चैंबो मनुगा छोराहर को कथा प्रसंग अवत्यो प्रसंग मा प्रविश्गार्नों पुर्व आउनों सेवडा मिठो भजन लाय हमी शवण गरूर भजन पर साथ कोना हमी अगाडी नया प्रसंग मा प्रविश्गार्ने साउं वक्त वस्चल भगवान को भूली बाब मेरो दुखा कस्ट मिटाई द्यो डुबन लाग्यो मेरो नूगा पार लगाई द्यो भूली बाब मेरो दुखा कस्ट मिटाई द्यो भूली बाब मेरो दुखा कस्ट मिटाई द्यो डुवनलाग्यों मेरुन्मुंक पारिलगाइद्यों सारा विश्वरहे कोछा तिम्रु नयनमा जती पनी प्राणी हरो धर्ति गगनमा भोले बाबा मेरो दुखा कस्ट मिटाइद्यों डुबनलाग्यों मेरो नौका पारिलगाइद्यों डुवनलाग्यों मेरो नौका पारिलगाइद्यों लुवनलाग्यों रिसि मुनि ज्यानि सवधानम गनमा सबका आधर सीबती में चौद भुवनमा भोले बाबा मेरो दुखा कस्ट मिटाइद्यों भोले बाबा मेरो दुखा कस्ट मिटाइद्यों डुबनलाग्यों मेरो नौका पारिलगाइद्यों दुबनलाग्यों मेरो नौका पारिलगाइद्यों सिवसंकर हगवानको मन मेरो लागी रहु स्तरण कमलमा खरकी आवनो ना परोश्यों जन्म मरणमा भोले बाबा मेरो दुखा कस्ट मिटाइद्यों भोले बाबा मेरो दुखा कस्ट मिटाइद्यों दुबन लाग्यो मेरो नौका पारिल लगाई देवो जय सम्हो काली कम हो नीलकंठ महादेव आसा पुर्याई देवो स्वामी मेरो अरजिशो नीला जराखि देवो भोली बाब मेरो दुखा कस्ट मिटाई देवो दुबन लाग्यो मेरो नौका पारिल लगाई देवो भोली बाब मेरो दुखा कस्ट मिटाई देवो दुबन लाग्यो मेरो नौका पारिल लगाई देवो सिवसंकर भगवान को भगवान सिवा माता स्थिको दिप्य पावन प्रसंगा कथालाई बैत्रिया महमनिले बाणन गर्नाऊंच अब अगाडी गाईरा स्वाइम्बो मनो का छोराहर को कथा प्रसंगा बणन गर्येको छाश्वजन अगाडी का प्रसंगा हरु मान स्वेम्बो मनो का दुईभाई पत्र हरु थे जेठा को नाम तेव प्रियपरत र कांचा को नाम तेव उत्तान पाद र सरब्रतम यहां कनिष्ट पुत्रा उत्तान पाद को प्रसंगा बणन गर्येको छाश्व उत्तान पाद राजा बननों भयेको छाश्वाले बिवागरन भयो उत्तान पाद की पत्नी को नाम तेव शुनिती का साथमा बिभागरेगो देरे समय भयो तर शुनिती का गर्भ बाट संतान भयन चराचरी भयन चराचरी नभय का कारण लेगर्दा बड़ा पेडा भयो बड़ा कष्ट भयो उत्तान पात राजालाई ग्रियस्ता आस्रम मां प्रवेशकरी पछी संतान भायनन चराचरी भायनन बने तो ग्रियस्ता आस्रम बड़ा दुखा माय हुँँचा बड़ा कष्टम आयो हुण छा, च्वराचरी रुएको आवाज गुनजियना ते घरमा भने, च्वराचरी को तो तली बाणी गुनजियना गृ médiaष्टि गृता घरमा भने, ते गृष्ति का घरमा आननमद गईले पने हुदरही नरश राज everything बड़ा चिन्ता चा अवा मेरो उत्तरा दिकारी कोई पनी ना होने बव। मो मरे पची मेरो दशगात्र क्रिया कर्म गरने पनी कोई ना होने बव। वनेर सारे पेडा भाएको चा उत्ता रानी सुनितिलाई पनी बड़ा पेडा चा मैले नारी भाएर जन्मा लियेको पनी बर तबो मेरा गर्व बाट मैले यवडापनी संतानला जन्म दिन सकेना बनेर सारे पिडातियो रानी का मनमा बने एक दिन को कुरा रानी ले मनमा विचार गर्न बो अब मैले क्याईने काई गर्न परस्च बनने कुरा विचार गरेर मत्यराज को समय मा अपना पती को सैन कक्षय मा जाना हुँच गईर अपना पती को पाउशेवा गरना लागन भयो रानी ले पाउशेवा गरता रानी का आखा बाट जरेगा ती दुखा का ताता ताता आशु का थोपाहरों पुत्तान पाद का पावुमा टपक टपक गरिर जरेशन दुखा का आशु भनेगा ताता होंचन हर्षा का आशु भनेगा चिशा होंचन बित्र मन दुखेरा पिडा बकेरा आयका आशु हेरु दे ताता हुने गर्शन राजाले भन्नोव महरानी तिमी रुदैशव भन्नोव हाँ पति देव मरुदैशव कारण कि हो बंदा हमेले ग्रियस्ता आस्रम्म प्रविश्गरेगोपनी देखिश्रमाय भायो महराज तर मेरा गर्व वाट ऐली समन मैले संतानले जन्म दिने सकिन अजुरला उत्तरा दिकारी प्रदान गर्नम अईले सकिन मलाई सारी पिडाचा भनेरा डुन होंच राणी राजाले भन्नोव देवी संतान पनी बगवान को क्रिपाले मैंतरी प्राप्ता होंच कुने जिन इश्वर को क्रिपा भयो भने संतान होलान एसरी तिमी आपले आपला दुख्ये न बनाव भनेरा समझावन हो राणी ले बन्नोव पति देवी मेरा मनमा धेरी दिन देखी यवडा कुरा खेली रहेगो छा यवडा कुरा आई राको छा हजुलना शुनाव की भन्षो फेरी मन मान्दै न आजाची सुनावने इच्छा लियरा आयकी छो बन्नोव कस्तो इच्छा बन्द अपति देव मेरा गर्व बाटता अवा संतान होलान जस्तो छाई न तिसेली हजुलने अवा संतान प्राप्ति उत्तरा दिकारी प्राप्ति का लागी अरको बिवाह करन परसा अवा बन्नोव राजाली बन्नोव देवी तिमी क्ये बन्दै शओ तिमी होदा होदै मा अरको बिवाह करदी न माई ले अरको बिवाहा करिं मनें घर को हलत किये उंचा फेरी मा बिवाहा गर दिन मना पाई ना अजु ले बिवाहा गरनें परसा मना यता चागहरमा सोता आय पचे घरको हलत किये उंचा बने रा तर जती पनी दुखा क dentro आओला जीवन मा त्यों सबई मा शहन सो बढ़ा यो घर मा भैर भाने मा आंते गई रभसं ला अर हजूले अरको विबाहाची गर्नी पर सब आणी को अन्वाय बिनाई लए स्विकार गरी राजाले अरको विबाहा गर्नो कंची पत्नी को नाम त्यों सुरूची जेठी को नाम्चे सुनिती कांची को भयो सुरुची विवाह गर्नभो विवाह गरी को केई समय को अंतराल्म कांची पत्नी सुरुची द्वारा पुत्र को जन्मा भयो जसले हमी उत्तम मनेर जान्द साउं उत्तम को जन्मा भयिशके पस्षाद राजाले विश्तारी विश्तारी कांची रानिलाई अधिक माया गर्नभो जेठी को वास्ता बंद होना छाड़ियो गर्यमा जेठी ले जी मागन होन्छ त्योकुर आउन छोड़ियो कांची लेता अलिकती बन्ने वित्यके देरे आउन थाल्यो गर्यमा कांची का लागि बस्त्रादी शाडी एरूपनी गर्याना एरूपनी छानी छानी आउन थाले तर जेठी का लागिता पारवार भंदाबनी आउन छोड़ियो बड़ा गारो भयो रानी लाई अब यो घरमा मा देर होना थाले जस्ती छो मेरो अपमान होना थाले वाबा तर यसमा राजा को गलती छाईना गलती मेरो हो किना कि मैले नी वहालाई बिवा गरना का लागि आगरह गरे के हो यसमा राजा को गलती छाईना अब मैले यो घरमा इसेरी धेर भहेर बसनो ठीक छाईना त्यकुरा मनमा विच्छार गरेरा रानी मध्यराद को समयमा तरबार बाट निकलेरा बना तरभ प्रस्थान गरनोंच जंगलमा गईरा बनमा गईरा पुटिया बनाईरा रानी बसनोंच जीबन यात्रा सदै भरी एके ना सोददैना रशा जीबन यात्रा सुखमाई भाईरा बनना शकिदैना रानी बनमा जानभो गईरा पुटिया बनाईरा बसनोंच खाने कुरा चाईना अन्न चाईना खेती पाती चाईना कंद मुल फलहार खाईरा आतको सिरानी लगाईरा बहिमा ब्रिक्षय का पत्ताहरू उच्छाईरा सुतने गर्नोंच रानी तेस्तो अवस्ताच महाँ अनि रिशीमनी सादू संतहरू उनोंच बनमा उनेरू संगई सत्षंग गर्ने रानी ले बानी बसनोंभयो एक दिन गुकुरा सजन राजा उत्तान पादलाई सिकार खेलना जाने विचार लागेचा राजा महाराजा हरो पहली पहली सिकार खेलना जाने गर्थे आखेट मा निकलीने गर्थे राजा उत्तान पार्लाई पनी तो विचार आये छा वहां शिकार खेलना मनेर बनमा जानों छा शेकार खेलदा खेलदाई, शांच परना लागे छा, हावा भंडरी चलना लागेऊ, अकाश गड़ं गड़ं गरना लागेऊ, बिजुली चमकीन लागेऊ, राजाले घोडा मां चड़े रहतार अतार घोडा दावडाउं देई, दरबार तरफा आउदेई होनां त्यों, राजाले बार बार हिन्ना का लागे संकेत गरनबो गड़ालाई तरफा गड़ा हिन्ना मां देई न, बार गड़ा पतकगेऊ नहिडेऊ पछे, बोही माँ खोस्रींच गड़ा, गड़ा टेकना खोच्छा, राजाले बिचार गरनबहएऊ, गड़ाले क्याई भाय याता यहले के संकेत गर देशा याता वू बिमारी भाई को हनो पर सा राजा ले विचार गरनो भो तो गडालाई एवटा रूखा का बुटामा बादेरा राजा जानो भो तो कुटियामा पानी पर देशा एक्षेन आराम गरनों परियो अनि फेरी जाउला गडाले आराम पनी गर्च बनेर पानी पर देशा हवा हुणडरी चल देचेओ हतार तार कुटियामा पोगेर वो हुनुँच भित्र भनेर आवाज दिनभो मित्र भाट आयर ढोका खले रहरदा अरु कोई भईना आपने जत्ती श्रीमती सुनिती को कुटिया रहे चाते राजा छक्क पर्णभो देवी तिमी यहां बंदा हां पति देव मां यहां मैं ले एकलो जीवन बितायक अपनी धेरी समय भयो इस्त कुनी समय कुनी पल बेतित भय नहोला जती खेर मैं ले हजुर को याद नगरी की होश रती दयालू परमात्मा को स्मरण चिंतन नगरी को कुनी पल यह थे न मैं आज तिनी परमात्माले मेरो मन को इच्छा पनी बजी दिन भय चा हजुर्लाई मेरो कुटिया पवित्र बनाऊना पठाऊना भय चा पति देव आउनस महाजुलाई स्वागत गर्षो तियो गोडाले संकेत गर्यो राजालाई गोडा छेव मा आईपुगने विद्धिके गोडाले चाल पायो कि यहाँ जिठी रानी बश्नोंचा बने रा दर्वारमाँ होदा घ।ी चटि तेवो गोडामा चडेर सुनीती हिन्यो वाई गोथियो तेसले उल्लेपनी संकेत गर्यो सजन तेवो गोडाले आउनसले ठावज़ो पशुग प्रानीहरो मालिक परती इमानदार होँसान बभातार होँसान जहीले बनाए अपना मालिक लाई कईली पने धोका दिदैना पशी को खाई जबने तेसको नुन को सिदो करचन पशुप्राणी ले तर मंचे ले पैमानी करना सक्षा मंचे ले धोका दिन्चा मंचे को विश्वास करना सके दैना तर पशुप्राणी को विश्वास करना सके ले तर तिस्तु खल को अवस्ताय राजां वित्र जानोंचा रानी ले लीर जानों भू बसने आशन दिनोंचा तिनी रुख का पत्ताहरु अच्छाय दिनों भू राजा बसनोंचा बसे रहा सुख दुखा का कुराहरू भई पति देव अजुला भोक लागे होला कोती खेरा आउनों भातियो शिकार खेलना लाई मा केई लिए रहा आउशु भन्न भो घरमा ता अन्ना को दानों शाईना कंद मुल्क खाईरा ती दीन हेरला बेतित गर्दे होनां थिवो जठी रानी महलमा होदा कति ठीए खाने को रहरो शेवी काहरले बनायरा लियायरा दिन थे रानी अलेली खायरा छोटना तो निहुंतिवो तार हेरता आज खाने कुरा केई पनी चाहिना सब्सक्राइब बन्मा गईर फ़ल हेरो टिपेर लियरा आउन होंचा राजाले लाई दिन भायो राजाले ती फ़ल सुईकार करना होंचा सुख दुखा का कुरा भाय धरे वेर्शमन बस्नवो अनि रात अगाड़ी बढ़न लागे पछे राजाले बन्नवो देवी अब रात धरे भाईश्य क्यों मौ जाना चाहन चोई आवांट उठेरे हिन्न लागनवो राणी ले बन्नवो आजा को रात अनि राजा महराजा ले ठुला बेक्ति ले रात भी हाल एकले हिन्न हो देगा सत्रु लागन सक्षन महराज आजको राद यहीं बसनोस बने रा अग्रह गर्णवो अन्वाय बिने गर्णवो त्यो रात्रिमा तेहीं बसनोस राजा रानी को भावना देखेरा स्रद्धा देखेरा राजा उठेरे हिन्ना सक्न वाएना किना कि मांचेला बादने भने को फलाम का सांगलीले जन्जीरले डोरीले बांदा मांचे कईले बादे दैने सजन मांचे को बंदन भने गोता प्रेम रुपी डोरी हो मिठो बोलीले, मिठो बाणीले, रामरो ब्यवारले, बाद्धा मात्रे मन्चे बादीन छा डोरीले बादे को मन्चे ता डोरी चुणायरा भागना सकला तर प्रेमले, स्रद्दाले, भावनाले, मिठो बाणीले, रामरो ब्यवारले बादीये को ब्यक्ती त्योग माया रूपी बंदन ले तोड़े रवो कहिली पनी भागना सकते ना कहिली भागना सकते ना अनी राजा त्यो रात्री में तेहीं बस्तनों है पर मात्मा का क्रिपाली भगवान का क्रिपाली रात्री को समय में गर्वधान संस्कार पनी भाहे छा व्यान उठेर राजा तरवार मा जानबो एता रानी को गर्ब रहे चा तो गर्बस्त शिशू विस्तारी विस्तारी हुर्कन लागयो नौ मैन वाट दश मैन लागय परसी जंगल मानी मंगल भयो जेठी रानी का गर्ब बाट बनी येवटा पुत्र को जन्मा भयो छोरो जन्वियो जश्लाई हमी दुरुवा भनेर जान्दसों दुरुवजी को जन्मा भयो भनमा दुखा पाईयो भनेर कैली पनी हरे स्खानों हो दैना दुखा मा बसेर पनी परमात्मा को चिंतन गरने हो भने गरी रहने हो भने एक दिन अवश्यती दयालू परमातमा को कृपा हमी माती परसेन चाहुँश सुनी दिले उने परिस्तिति मा पनी इश्वरला विर्षेन भाय नमाले वा कर्मशील भायरा लगंचील भायरा निरंतर लागी रहनो भो तेसको परिणाम द्रुब जस्तो संतां प्राप्तगर्णब भाले द्रुब भने को क्यो हो बन्द अटल विश्वास द्रिड निश्चय संकल्प को नामो द्रुब सोची शके पच्छी नगारी कना न छोड़ने चाहे तेसको परिणाम जेश्चय होस तेस द्रिड निश्चय संकल्प को नामने द्रुब भोसर द्रुब जी को जन्म भयो द्रुब जी हुरकांदे बढ़दे बढ़दे पांच वर्षको होन भयो राजा उत्तान पादला थाचाई न छोड़ो जन्मिय को करा बनमा रिशी पत्रहरो रिशी कुमार बालकेर का साथमा खेलने गरना उंत्यो द्रुब जी औनी खेलदे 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 जादा रिशी पत्रहर ले भन्न भयो कि नजी कई एवटा गाउं तो गाउं देखी परतिर सहर सहर मा ठुलो राजा को दर्वार छारे जऊं आजा राजा को दर्वार हेरना बननो गो दिर्वजी बननो ओहो राजा को दर्वार हेरना पाइंचा बने तो जऊं मा पुग्न भो राजा का सेवक सेना हेरले गायर बने राजा लाई महाराज नजिकेगो बन बाट रिशी पुत्रहरू आउनो भाईगोचा बने रस्वनाई राजा उत्तान पादले बनन बोश्वागत कोक्ष्यमा लियर आउ सबै लाई बनना सबै जना लाई ल्यायो राजा ले स्वयम उठेरा गायरा संपून रिशी पालक हरूलाई पुत्रहरूलाई प्रणाम गरनोंचा सबै ले आशिर्वाद निदै जानो भो दुरुवजी पल्ला जहुमा उपिन भाईगोथियो सब्याई बनने रिशी पत्र समझे राजा ले प्रणाम गरने लागनो भाईगोथियो दुरुवजी ले बन्नव माराज अपुत्रह ले मलाई प्रणाम नगरनोस बन्नोडवा राजा ले बन्नव किन बन्द spricht प्रहम्मण होई नमा छेत्रियम ते शेईलियो मेरा पिता को नाम की हो भने र त्योता मलाय थाशाई ना तर मेरी आमा को नाम जए शुनीती हो हमी बंध मा बस्तों कुटिया मा बस्तों मने र परिचाय देन भायो परिचाय दिने भित्तिके राजा उत्तान पाद छक्क पर्नव सजन उत्तान पाद ठचक तल भईमा बस्तों गुणा तेक्नव हो सुनीती को पुत्र भन्दे भित्तिके आखा बात शनेह का आशो का धारा हरो पगना लागे सुनीती को पत्र हो तिम्रो नाम के हो बन्दा दुर्वा हो तिम्ही कती वर्षका भयो बन्दा मा पांच वर्षको भया आज बन्दा पांच वर्षक पुर्वा मा रानी का सात्मा बसे को थें उनी प्रती कुनेपनी संका उपसंका गर्णो परने कुनेपनी कारण सही न किनेगी उनी मेरी धर्म पत्र हो राजाले आखा भरी आशो लेरा उठेरा गएरा आशन मा बस्तनोंच अनि भन्नोंच हे पुत्र तिमी सुनीती का पुत्र हो भने तिमी मेरा पनी पुत्र हो बाबो मेरी पत्नी होन सुनीती आउ धर्म पत्र मत्र मिलाई छाती मा लगाएरा माया गर्ना चाहन्चो बाबो अँखने रा हाथ अगाड़ी बढ़ाऊना भय उत्तानापाद राजाले मेरा रिदय लगाय रची मिलाई मायागर न चहांचो पत्रा एक चोटी काख मां राहना चहांचो भाणे रा आखा भडी आश्यों लिये रा लिए हाथ अगाड़ी बढ़ाऊना द्रुबजी छक्का पर्णुबव मेरा पिता उत्तानपाद राजा यती भेर समन सुनी तीले परिचाई दिये के थे ना सुनी तीले परिचाई दिये के थे द्रुबजी लाई कि तिमरा पिता उत्तानपाद राजा मन भने रहे सुनाई के थे बड़ा अशर्य लाग्यों द्रवजिलाई पिता काखा मा बस्ता कस्तो हुँच इसको अनुभप्पनी बटलों भनेर गईर पिता काखा मा बस्तन ही लागनों भईगोतियो तित्ती खेरे कंची आमा शुरूची तुपलक का आईपगनों भईचा अगिनी देखी आईर सुनी रनभाकव रचा कंची आमा ले दौडी दे अगाडी आईर भन्न लागने ए द्रवा तौ मेरो सौता को छोरू रचा सवै कुरा मले थावाय मेरो सौता को छोरू होदा होदै तलाईमा राजा बन्न दिन, सिंगासर्मा भसन दिन राज्य दिन शंपति दिन मेरा च्वरागव अधिकार हो तलाई यदि राजा बनने विचार सबने जा पहली गाई भगवान को तपश्या करे अनि भगवान को तपश्या करे तहीं ले भगवान संग बरदान मांगनो किये भने बन्दा हे प्रभु परमात्मा म मेरी सोतेनी आमा कांची आमा का गरभम जाना पाउ भनेदा तहीं ले भगवान संग अनि अरगो जन्ममा मेरा गरभमा आई पशे मेरा गरभवाट जन्मी पशे अनि माँतरहितन राजा बनने लायक उने शस्वनेदा गाली गरे नवच्छ निपतेर दिश्णयम भवान आरोड मरहती कुक्षया वपि निपात मदव मेरा कुक्षिमा मेरा गर्व बाट नजन्मी गन मतलए राजा बनन दिनना भनेरा गालिव दिरुवजी लए बड़ा पेडा भयो बनन दिरुवजी लच्छ लागनेव घयो कस्टविड मेरे थेत्रफ गालिजरदह अपने उत्तानपाद रादा ले कई बलन वह Patri यह वाट दिरुवजी रुदई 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 बनacia मेरा भयो आमाले बन्नवो बाबू किना रोंचाओ तिमें के भत्ति मिला तिमेले कशेले कुटियो की क्या हो आजा बंदा आमा कशेले मला एक ठपड कुटियो भाई मरोने थिन होला तर मेरो मन सारे दुखे को छा आजा भनेरा दुर्वजी रोनोंचा के भत्ति मिलाई बंदा आमा मलाई था थाथियो नगी मेरा पिता उत्तानपाद राजा होनोंचा भनेरा मलाई थाथियो मत रिशिकुमार बालके रुशंगा घुमदे घुमदे कैं प्रणाम गर्ण भने रावन भो राजा मेले भने मलाई प्रणाम नगर्ण उसकेने कि मा छेत्रीय होई नुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ वाले मला इसो इसो बन्न भायवामा ये भनिंत सुदुची लेती मिलाई बंद जा गाईर पहला भगवान को तपश्या गर अनि अर्गो जन्ममा कंची आमा का गर्बमा जान पाउई प्रभू बने र भगवान चांग बरदान मांगनो तैले अनि मेरा गर्बमा आय पाउई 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 भाने को हbersए नारसाई बननों कि तो पच्छी बनेगा को राछीमे तो हुड़ द्यद्या पेदे को बहुत्त ilgili अंत्य अधि Amos डुन्हां कैं य। बच और एंग दहिंगें अत्य के भगाँ पालए स्वानगरेके यह 4 राम्रोपूरा हो भगवान को भजन गार्णों राम्रोपूरा हो भगवान गवराद राम्रोपूर अलारं आप जब भगवान को कृपाले भगवान को तपश्या गरे रभगवान को कृपाले प्राप्त गरे को जो राज्य हुँझा नि कुर्शी हुँझा नि तो ता युग युगांतर समन तिक्षा धरी वर्षा समन तिक्षा है रा तर जवर्जस्ति बंदुक का भरमा खोशेरा प्राप्त गरे को राज्य कुर्षी धेरे देंशमन कैले पनी टिकताई ना तेव तिकी न हदै नदिगों हदै न तेलले जन्तालाई शंतीपनी दिरैना जबर जास्ति खोषे को राज्या तर जन्ताको मन जीतेरा भावना जीतेरा disclosure को राज्या मात्रे कुर्शी मात्रे धरे बेर्श मंटिक्ष तेले सबैला आनंद पने देंछा तेशेले पुत्र तिमिलाई पनी राजा बन्ने विचार चा यदी भने जाओ गईर भगवान को तपश्या गर बनेर माता शुनी तिले पनी तेई शेक्षा तिनबो दुर्बदिलाई तेशुब ने आमामा आजैने जान्चवाब भजन गरन मनेर आमालाई प्रणाम गरीर दुर्बदि हिन्न भो अरको बनतर्भ जानोंच पांच बरसको बालग दुर्बद तपश्या गरन मनेर जानन भो बाटामा नारजी श्यांगा बेड़ भाया चाहिए नारजी लाए गईर प्रणाम गरनव हो अनि येवडा कुरानी सजा नारजी ता गुरु हो हामी बंचों गुरु खोजनों परशब बंचों गुरु खोजे र पाइने बिशाए वहीना यो द्रुबको प्रसंगाले हामी लाए यो कुरा जिन्यान नेंची गुरु खोजेर पए देना दुरुभजी ले गुरु कोजन गईरन पर देना वहाले किये गरनो भो पव Конल अटल विश्वास का साथमा मो भगवान प्राप्तगर्शू ब़ने विश्वास का साथमा भगवान का मारगमा हिन्दो वो दुरुभजी बस तर दुरुबजी ले गुरु खोजना गई रहनो पारेना गुरु खोजेर पाईने चीज होईना जुन्दिन हमरा मनमा दृड निश्चाय संकल्प आत्म विश्वास इस्वर प्रतिको पक्का विश्वास हमरा मनमा होंच तेस्तिन गुरु स्वयम आउनोंचा हमरा अगाड़ी तर ती आउनो भयका गुरु लाई चिन्न सकने छेमा ताजी आभोमा होनो परियो तेतीजी होनो पारेना गुरु खोजेर कईले पनी पाई देना गुरु त्वाकर्षन सक्ती गुरु क्रिपा भोजेर जवर्जस्ती लीने विशाय होईना गुरु क्रिपा ता आफनोंच मार्ग शै मार्गम हिन्न लागे पचे द्रिण निश्चय संकल्ब विश्वास प्रबरदन भय पचे गुरु क्रिपा आफैं होना थाल छे पात्र यदि शैचा बने पात्रमा कुने कमी शैना बने गुरु क्रिपा आफैं होना थाल छे गुरु शयम आउनोंच तर गुरु देवलाई आउना शक्ने छेमता को जागरिती गराउने हम्रों कर्मजी राम्रों होनों परिया तेसिले दुरुबजीले गुरु खोजन जानू परे न गाईम नारज्जी सयम गुरु बने रामार्गमा बस्चन भागोशा दुरुबगो प्रतिक्से करे रा द्रुवजिले देखनवों नारद हुनोंच गुरुदेव हुनोंच नारद वन्यताचैना संतक्व भेश्मा हुनोंच गैर प्रणाम गर्नवों द्रुवजिले नारद जिलाई आयिश्मान भवपत्र वनेर अशिर्वादे को हुँ तिमी बंदाम सुनीती पुत्र रुवाद अनि तिमी कती बर्षको भयो बंदाम पांच बर्षको भयो अनि का हीड़ों तिमी बंदाम भगवान को भजनगर नहीं नेको बजन गरने हिड़े को भन्ने बित्ति कई बड़ा आश्यर्य लागयोते दिखे दाने शें अनि तिमीला बजन गरने तरीका थाचा बंदा छाई ना मंत्र थाचा छाई ना बास्मा बजन गरने हिड़े को एड़ परमात्मा प्राप्तिका लागी मंत्र चाहिशा दैवा धीनम जगत सरवं मंत्रा धिनाश्य देवता हा दुनिया सवे देवता का अधिनमा छा तर देवता मंत्र का अधिनमा हुँशा ते शेड़े मंत्र विना देवतालाई प्राप्तगार्न सके देदा तिमिलाय मोक्षयं गुरु बनेरा तिम्रो दिड़ विश्वास संकल्प देखेरम प्रसन्न भें अवमत्ति मिलाय ज्यान दिन्चो तत्तात गच्छ भद्रम्ते यमोनायास्तटम् सुची पुन्यम मदुबनम् यत्राः शानित्यम् नित्यदाहरे ये द्रव तिम्ही यहां वाट अगाड़ी जाओ जाने गरद येवटा मदुबन नामगरी को बन आऊंसा मदुबनम् मथुरा जिल्ला त्यों मथुरा देखी पर्तिर जादा मथुरा सहर का नजी गई वाट यमुना नदी बगेगी छल त्यों यमुना नदी पार तरेर जानू पारी पटी जादा मदुबन नाम गरिये को बन आऊँछा त्यों मदुबन मगयर तिमी बशेरत पष्या गरनो भगवान अनि भगवान को अस तो हुनंजात तिमी ले ध्यान गरनो भगवान को श्रिवत सांकं घनश्यामं पीतक उसे अबाशसम। पहिला रेशमी वस्त्र धारण गरनो भगवान पितामबर धारी अनी संक चक्र गदा पदम धारी अनी शिर्म मुकुट गलाम बनमाला तिस्ता परव्रम्म परमात्मा मुशु मुशु हांसी रानो होने भगवान को तिमीले ध्यान गरनो। जसका नंग हेरू मनिशमा चमकिला चन जसका पईतालामा बज्रण को धजाहरले चरण चिन्न हेरू चिन्नेत भगवाचन तिस्ता भगवान को तिमीले ध्यान गरनो। अनी तिमीलायम मंत्र बनि दिदैचो यम सप्तरात्र प्रपठन पमान पश्यति खेचरं बाबो। यो मंत्र तिमीले साथ दिन साथ रात्समा निरंतर जब गरेव बने आकाश्मा हेडे का देवताहर को दर्शन करन सकने दिभ्य द्रिष्टी छेमता तिमीलाय प्राप्त होंजा। रयो द्वादसाक्षेरी मंत्र हो ओम्नमो भगवते वाशुदे वाया। यो मंत्रमा बार होटा अक्षेरे रुषा। द्रिष्ट्र जब गरना लागनों भगवान को ध्यान गरना लागनों आउनो स्टा हमी पने द्रुबदिलाश्ट्यों करमेकशिन बन्नों भाशिदे वाशुदे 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 वाया। Om Namo Bhagavati Vāsudevāya Vāsudevāya Prabhu Rādhavallavāya Om Namo Bhagavati Vāsudevāya नारदले धुवजिलाई यही गैन्सिकाई नारदले धुवजिलाई यही गैन्सिकाई यही गैन्सिकाई प्रभु यही गैन्बताई Om Namo Bhagavati Vāsudevāya ओम्नमो भगवते वासुदे वाया क्रिष्ण जिले अर्जुनलाई यही ज्यन सिकाए प्रभु यही ज्यन बताए ओम्नमो भगवते वासुदे वाया ओम्नमो भगवते वासुदे वाया क्रिष्ण जिले अर्जुनलाई यही ज्यन सिकाए यही ज्यन सिकाए प्रभु यही ज्यन बताए ओम्नमो भगवते वासुदे वाया वासुदे वाय प्रभु नंद नंद नाया नंद नंद नाया प्रभु राध वाल्ल भाया ओम्नमो भगवते वासुदे वाया ओम्नमो भगवते वासुदे वाया वासुदे वागवान को जैधो द्रभजीले द्वाधसाक्षेरी मंत्रको जब गरना लागनो भगव वस्यार त्रिरात्रान्ते त्रिरात्रान्ते का पिथ्भ बदराशना दृपजीले तपश्या गरना लागे को पई लो मइनामा तिन-तिन दिनमा खाने गरनों धे ओ क्ये खानवो वंदा क्येत को फल बैर का दाना हरो खायरा पईलो मैना व्यतित गर्न भयो दोस्रो मैना लागे पचे छचा दिनमा खान उन्तियो क्ये खानवो वंदा त्रिन परणा देवे रुख का पत्ता हरो पत्ता भेला पार्यो अनि एक पेट पत्ता खायो चोदिन समन केई पनी नखायो गरेर दुसरो मैना वेतिद्वयो तेसरो मैना लागे पछे दुरबजीले नव नव दिन मा खान उन्थियो क्ये खान वो वन्दा अप भक्षय केवल जल मातरे यमुनामा गयर एक पेट पानी पियो अनि नव दिन समन केई पनी नखायो नपियो गरेर दुसरो मैना वेतिद्वयो चवतो मैना लागने पितिके दुरबजीले बार बार दिन मा खान लागनो क्ये खान उन्थियो वन्दा बायु वक्षय केवल हावा मातरेयर क्ये ब़ल हावा प्राणयम को माध्यमदारा स्वासलाय स्विकार गळियो बार दिन समन पेट मा लगेर राख और नेगल दिन का दिनम्हा चिह स्वाशलै पुन राणयं गरनुन द्रभजी कुष्टो अभ्यास्थियो द्रभजी माय अस्ता है। आनि त्यति गरी शके पस्थाद दुरृबजी महराज आश्यर्य चके तो नभवाँ मोमा आपें इस्तो अप्यास कशेरी प्राप्तव होदै शवनने कुरा दुरृबजी आपें ले आपोलाई आश्यर्य चके तो नभवाँ अनि द्रुबजी महराज ले चोथो बाट पांचों मैना लागी पच्छे सारा प्राण बायु लाई पान गर्दी नभो विश्व मा कहीं पनी प्राण बायु छाई ना देवताहर लाई स्वास्फिर ना मश्किल परियो प्राणी छोटला जस्तो भो देवताहरु लाई सारा द्रेवताहरु त्राही त्राही गर्दै भगवान क्रस्चरणमा पगे नईवं बिदामो भगवान प्राण रोदं चरा चरातमा खिल सत्वधाम नहां हे प्रभु परमात्मा हजुत अखिल विश्व ब्रह्मांड का नायक प्राणी मात्र का रोक्षे कुनोंच हे भगवन हमरु प्राण अवरोद भयो प्राणी छोटला जस्तो भयो प्राण वायु चैन हमेरला बचाउन उस्प्रभु वनेर देवताहर उप्पोगे भगवान का शरणमा भगवान लिभन्यों मावैष्ट वालं तपसो दुरत्ययाह निवर्तैशे प्रतियात स्वधामा यह देवताहो तिमेरु चिंता नगर तिमेरु आपना-पना लोकमा जाओ आपना लोकमा प्रस्थान गरतिमेरु मेरा एक जन परम भक्त शन उनले संपूर्ण प्राण बायुला आपना पेट मा लगेर राके काशन मचिटई ने मेरा भक्त को दर्शन गरना जादैश्यु भनेरा भगवान ले बननो सारा देवताहर आपना अपना लोकमा प्रश्थान गरे हैं भगवान एक आएक मदोबन मा पग्नोंच द्रुबजी ले गयरा भगवानलाई प्रणाम गरनोंच भगवानले उठाएर पाव मा जुके को बालक ध्रुवलाई भक्तलाई उठायरा रिदैमा लगाऊनोंच भगवान का आँखामा बाच्छल्य का धारहरो बगना लागेशा जन एती सानो कलीलो अमेर भाईगो मिरो भक्त कती मजाले बसेरा मिरो बजन गरदेशा निडर तरिकाले इस्तो भक्तलाई देखता भगवान का आँखामा आशु नाईकना रहे नंच जन भगवान भक्तवा सलोनच छती में लगाएरा भगवान का आशु द्वारा दुरुवका शीर मा आशु का थो पाहरो जरेको अवस्ता जन अनि दुरुवजी क्या भन्न चाहन होंच तर प्रस्ट बाणी चैन ज्यान चैन दुरुवमा ज्यान नभवे का कारण लिगरदा भगवान ले त्यकुरा थाभयो मेरो भक्तम ज्यान चैन न मन्ने कुरा चाल पाएरा भगवान ले पशपर्श बालं कृपला कृपया का पोले भगवान ले आपनो पांच जन्य शंख लगेरा दुरुवजी का गालामा च्वाई दिन भगवा ब्रह्मा मैन कंबुना हां कंबुना मनिको शंख त्यों जन्य संक लगेरा दुर्बा का गालामई छोई दिने भिति गई दुर्भा जीजी का रिदय मां बेद विदान्त पुराण इतहास का संपूरन ज्यान रो भरियरा आया रिदय माय तु बिरांत मै ओमकार मै ब्रह्म मै ज्ञान मै शंक छाई दिने वित्ति गई सारा ज्ञान अवत्तरित बनेराए अनि ज्ञानी बनेर दुर्वजिले भगवान को दिभ्यस्तुति गर्नोंच युन्त प्रभिष्यमामाच मिमाम प्रसोपतां संजीव यत्य खिलसा तिधर स्वधामना अन्याम सहस्त चरण स्रवन त्वगादिन प्राणा नमो भगवते पुरुशायत उभ्यों युन्त प्रभिष्यमामबाच इमाम प्रसोपतां ही प्रभुपरमातमा मेरो सुते को बाणी लाई सुते को इग्यान लाई अजुर लेघ शंकाछ फायरा जगाई देनो भगवाईको शाल दुरुबजी क्ये बनना चानादे हो न Анच ग्यान बनने कुरा सब़गी का भेत्र हो नच यो होई ना कि मसंग ज्ञान चाहिए ना तेस होई ना ज्ञान नभाई को ब्यक्तिता होदे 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 ना कोई बनी ज्ञान मनेगो बाईर बाटा आयर पस्टने कुरा होई ना सजा ज्ञान ता बित्रे को ज्ञान उठने कुरा हो ज्ञान सबैसंग होंच तर कस्तो अवस् आमा हुन्चा सुदि को उंचा घ्ञान तो सुदि को घ्रण लाइ उठाई दिने काम बनेगो गुरूले गरनोंच शिश्य को शुदि को घ्रण जागरु गरावनेचे मतावनेगो केवल गुरूमा उंच आरूमा हो दयदा हमेले बजार मा गये रा पुष्थक कीनेद ल्याये रा हमेले पड़ुँँँ बने त cantidad बन्ने खोजिको खुरा हमेले लए 68 00.00 बुजन गादो चां याद होहुदैना तर तेई पुष्थक को खुरा उरू का मुखारविंदा थो भार शुन्यों भने सवेह कोरा याद होंचा ओहो योता ये शुब वनेयारा चाए वनेर अगी सवेह कोरा पजीनचा किनवा गुरू मुखी नभाहिको विद्या सुसुप्त विद्या कईली पने उड़ताई नैंज गुरू मुखी वहे पचि मातरई तेशेई ले गुरुको महिमा शास्तरले तेशेई बताएको है नेशाज़ुआ गुरुको महिमा शास्तरले मात्रे शाओ पुस्तक पैशाले पुस्तक पैँच तर ज्यान किन्न पाइदे नगाई यांत गुरुकृक्रिपाले मत्री प्राप्त हुँँँँँदुग दुरुबजी महराज बन नोंच तपईले मेरो शुतेको ज्यानलय उठाए दिन जुप प्रभू कि नगी तमें दा सबी भुत प्राणी का रिदय मा आतमा शदुपले विरादमानोंच घट-घट मा अवस्तितो नोंच इस्ता प्राण नमो भगवते पुरुशाय तुभ्यम सबी का प्राण आधार सबुपर ब्रम्म परमात्मा भगवान लाई मा बारंबार पढा इसरसफ के विधे करिवाम लाई मा बारंबा भगवान लाकवन दिर्वधे सुपल परभ भणा परभू माम हजर्षघ ख्याएप्णे मांगना चाहन नहसा अ ममंधीना Countyiser अधित्य मेले मागें बनेता में आयकर विर दाम बाने का आखव नज भागवान ले नहांग द्र सवें माला था लेकर के दिया अनी双नो प्रेमिरो लानित ना ने यृम्हें गीजा हो तो सबोलक मारा ठाथ आपना पिता का शिंगाशनमा बशेर राजा बनेर राशत्ता चलावनौ प्रिथिवी को चक्रवर्थी शम्राट राजा बनेर राशत्ता चलावनौ चत्तिस बर्श होईना, चत्तिस मैना होईना, चत्तिस शय बर्श पनी होईना, चत्तिस हजार बर्श स्वानौ राजा बनेर राशत्ता चलावनौ अनि तिमीला अंत्य समयमा मेरो धाम प्राप्ता हुनेचे बनिर भगवान ले बरदान दिनंबो दुरिवजी लए भगवान ले प्रणाम करनबो दुरिवजी अंतर हितो नबो भगवान अंतरी तो नबो दुर्वजी महराजने भगवान लए प्रणाम गरदै श्मरण गरदै बरदान लए प्राप्त गरेर फर्केर आउन लागन भो आउदे गरदा खेरी बाटामा दुर्वजी विचार गरनोंच मैले आज भगवान संग बरदान मागे मुक्ति दिने भगवान संग मैले तुछा राजिय मागे मैले छुलो गल्ती गरे मने दृवजी विचार गरनोंच थली कर इवाधन हां हती सुन्दर कुर्या वन्नोंच यहां कुने ब्यक्तिले कुविर को उपास्चना करे छान कुविर वने का धन का मालिक कुविर को उपास्चना करे कुविर जी आउन भो परदान मागा भक्त वन्नुवाई छा कि भुर्फितonse, प्रभुमलय ऐखती Went inge घान जैन को भूष्च चाय्य है, घानेसर काने सुध नहीं कारी ठीता प्रेस कि अव थे घाने घान जैनिय ठीत जन्हीं कि रूबिष्च लक्ली घान कहते ज़्लंगा मैंगी दियाल जनी कुबेर संहत दुचार हजार मन दाने मागया भईबने होंजे निया बुष्था आभई निकालनो निजाती जाएं थे आए रधान को भुष्य बर्दान मागय जस्ताई मुक्ष दिने परमातमा संहा मैले तुच्छा राजिय मागया मैले ठुलो गल्ती करें आज मेरो मन ले मानी रहेगो छईन तर भगवान ले श्वयं तिष्ट बर्दान दिनाभो मलै बंदै दुरभजी मन मा विचार गरदै घरदै आउंदै भणाँचा जहां नारजी ले द्रुबजी लाई ज्यान दिन भो नारजी तुरुंता उत्तान पात का दरबार मा जाना उंच तपैंगो पुत्र लाई मैले ज्यान दिये अवा हजुर को पुत्रा बनमा गये भजन करना जंगल मा रानी एकलेई छेन रानी को भावना भुजन तपाई को करतव्य हो वन्नों राजाले समझाओन वो त्यां बाट नारज तुरुंत रानी का कुटिया मा जंगल मा पुगन वो गाईर वन्नों वो माता अव तपाई का जीवन मा दुखा का दिन अवशक्ये अवा सुखा का दिन सुरु भै अवा के दिन मात्रे हो अजुर का पुत्र ले अवा इश्वर प्राप्ति गरे रावने आवने वाला छा मैं ले ज्ञान दे हे माता सुनिती तपंगी ले पुर्व जन्मा मा ठुलो पुण्य कर्म गरे को हुनु पर्षा थुलो पुण्य किना की तपश्या नगरी कना कुनी पनी माताले पुण्य कर्म तपश्या नगरी कना दुरुव जस्तो संतानला जन्म दिन सक्ति नंति आमाले आमा को तपश्या को पुण्य कर्म मिश्य को हुंच अनि मात्रे दुबा जस्तो संतान ले जन्म लेंच यो जन्ममा तपुण्य कर्म नहुला अतर कुने जन्ममा अवश्य सुझी तिले पुण्य कर्म करेगो हुनो बरसमाता तपही को त्यो पुन्य कर्म को फल दुरुब बनेर आये को सहजुर का गाड़ी आड़ु दुरुब ले अवश्य इश्वर प्राप्ति गारने शनावा नारत ञiggers ये शंताएपछे राजा का मन मा पनी जित्धी रानी परति तो है प्रेम जागारित भयो ऌनमा गएरा रानी ये श्यम ल्याईरा मर दरबार मा राह्नवो जवता शवता मा पनी शवतेनी डाहा शमावता भाइको चारु किने की दुबले परमात्मा का मार्गमा चलना थाले पचे सत्रूले पनी मित्र को जस्तो व्यवार गारना थाले सजना अमेर ले दुन्या ले खुशी बनाऊँ छूँ दुन्या ले खुशी बनाऊँ छू मा बने ड़ मसंग कोई नरिशावस बने ड़ तपाई ले मैंचे ले सम्झावना थालनोबो संसार सम्यावना थालनोबो बने तपाई को ब्रह्म मात्रे हुने छा संसाज सम्यायर कईली सके देन तपाईले मंचले खुशी बनावन तिर लागने हुई न तपाईले मंचले खुशी बनावन परिवार ले खुशी बनावन आभंत ले खुशी बनावन तपाईले कईली पनी शक्नोन तपाई ले केवल एवडा इश्वर ले खुशी बनावनो होँच तपाई श्वर दुनिया खुशी होँच तपाई इश्वर का पछाडी लागनो होँच तपाई का पछाडी दुनिया लागशा तपाई दुनिया का पछी लागनो भो बने दुन्याले तपाहिला पचाडी नी छोड़ीन चछ again तड़ तपाहि यवडा इश्च्वर का पचाडी लागन önव भढने दुन्या शवऑ तपाहि का पचाडी लागने चा संसार्गा पची लागे ड़े क्य फाहिदा चाई ना किय प्राप्त मुँदै ना तपाईले येवडा इश्वरले प्रसन्न अलिकती मात्री गराऊनो बोगने तपाईश्यक दुन्या खुशी वन्जा सत्रूपनी नतमस्तक भाईरा जोक्षन तपाईं का अगाड़ त्यों छेमता भगवान का भक्त मा हुँँचा सबी मा हुँदे न तिसीले दुरुवजी महराज ले जुन्दिन देखी तपश्या प्रारंब गर्णबो सबी दुरुवका अगाड़ी छुके का सबी बातावर्ण सांता चा सत्रूपनी मित्रवद विवार गरचन सोते नी डाहा समाप्त भागो चा सबी भरको बातावर्ण सांता चा बातावर्ण सांता चा क्मर्ण सामप्त भागो करे गर्ली अगर्ली गर्ली spots जाए गोछा द्रुवजी लाई स्वागत गर्ना मने रा बंद दीटी आमा है रो उर् राजा उतान पाद स्वयम अगाडी पढ़्न भो रत मा चडिरा एग आईपकी पसी द्रुवजी ले पेगी जटेए गाली गारेगे तिनी दुरुवलाई तिने आमा को रातेची शबैवंदा अगाडी अगाडी जए दुरुवलाई दुरुवजी ले गायरा तिने कांची आमाले प्रणाम करनुवाई आमाले मेरा जिवनमा ठुलो काम गर देना बाहाँचा मेरो गुरु बनन बाहाँचा आमाई कंची आमाई किने कि तेस्तिन मलाय आमाले गाली नगर्न भाईगवाई मैले भगवानलाय प्राप्त गरने थेना नी दर्शन पाउने थेना माध्यम ता आमा बन्नो बने कांची आमा दुवाली गाईर प्रणाम गर्नो उन्छा पाउमा जुकेर सास्त्रले पनी बन्च कि बन्च प्रथमम दुर्जनम बन्दे बन्च पैलो प्रणाम सत्रुलाई गर्नो आरे अनि मात्रे मित्र ले मित्रत लेटा नगरिये, मित्रता आपना जादी जoret थैखंचे तर पयलो प्रणाम सत्रु ले करतो प्रथमाम दुर्जनम बंदे दुर्जनलाई आपनो बनाए बने दुर्षालां ऊता जो करतो प्रणाम गरती नभो शुरुची का आंखा वाट आंशुका धारा बगे बस्तमा दुरुवा गलत होईना रचा गलत्ता मौपर रचता मुईले ठुलो गलती गरें शेरा उसले आपनी आमा पिता छडेरा पहिलो प्रणाम मलाई गरें आजा मलाई उल्ले क्वती सम्मान करदो रचा मैली नरामर भावना बोकेर गाली गरीगे थी एल्लाई भनेरा पस्षा ताप भयोते तिखेरा सुदुची लए सुदुची रुंचिन दुर्वजिले भन्नवामा मलाई आशिर्वाद दिनोन्ना मन्ना पावमा जुगेगो पुत्रल रिदयमा लगाएं सरुचिले रुंदय रुंदय शिर्मा हात राखेर भन्चिन परिशस्वाह जीवेती वाष्वगधि गदया गिराहा बावू तिमी चिरंजिवी भायर भाशनु है तिमीला कैले पनी जीवनमा दुखन उस्चिरंजिवी भायस पत्र भनेरा आशिर्वा दिन सबुठा कुनिघ समय मा यू जन्ममा छिटे मर्नू अर्को जन्मम मेरा गर्व मा आयरा जनमी वस्यानी मात्रेत राजा बुल्डफाने गाली गरने आमाइं इन आठाभावान प्राप्ताँ गरे न आई पसषिरंजिवी भायस बनेरा आशिर्वाह दिन जन्मनी खोरे खुलाहरू गैर थुला नदिमा मिलदा ठुला नदि गैर साङर्म मिलचन शागर्मienen exact पहसागर्म जशरी मिलचन तिसागरी भगवान को भक्ता का अगारी पने शानातिना महत्रे वैना थुला थुला सत्रूहरू पनी नत शुक्ताश सबीला जुकाउनों पर्षवने आप आपनों सत्य तालाई धाईरिय तालाई कोई लेपने छड़नों दैना से अरू भन्ने जेशुगे भनी रंजन आप हैं पच्छी पच्छोताउं जाले नियुक शत्यतामां सई मार्गमां हिन्ने वाला ब्यक्ति कवो जल्ले खनी खोत्र जल्ले जी कुरा काटने कामगर सहनी ती बेख्ति आप हैं पचि परशन की नगी उसमा शत्यताचा धाईर्यताचा सजन्न उस्चाई मार्गमां हिडेगो चाए उल्लाई कशेईली पनी क्या गार्ना सकताई नाम तेस्ता बेख्ति ले आप हैं पच्छोताउं नों पर्शा दुर्बजी महराज कर अगाड़ी सुनिती जुकिन ते थ Wheare जुकेकी संस्टुनि मैत्रिय महामनी बन्नोंच यो भगवान को कृपा हो ए पर मार्टमा को कृपा बने गो तिस्तो हो नश ग रहा दुर्बजी ले आपनी आमलय पनी पिता लाई पने प्रणाम गर्नोंच, सवेले आशिरवाद देनवो, स्वागत का सात्मा दुरुबजी लाई लेर जानवो राजा उत्तान पादले, दुरुबजी अवा छोराले राजा बनने बरदाम लेर आयो भने, अवा महीले कुर्शी ओगाटी रहनो हुदैना भनेर, उत्तान पादले, दुरुबजी लाई राजा पने देनवोंच, दुरुबजी राजा बननोंच, राजसत्ता चलाउनोंच, विता बन्म जानवो, तपश्या गर्दे आपना आत्माले, उत्तान पादले, मुक्ष्यवकती प्राप्त गर्नोंवाई, एता दुरुबजी पत पत्नी थिन बायू देवता की पुत्री इला नामगरी की पत्नी अर्की बनी थिन दुबगी उनी द्वाराव बनी संतान हेरो जन्वे अनी तिस पस्द दुबजी महराज को जीवन यात्रा चल लेए थे सबी प्रजाहरों प्रसन्य चित्त थे एक दिन गो कुरा द्रुबजी का जो सवतेनी आमा का पुत्र उत्तम थे उनी सिकार खेलना बनमा गये जन्वे यक्षहरु संगा जगडा भायचा यक्षहर ले उत्तम को बद गरी दिये अनी ध्रुबजी ले बड़ा कुरोद आये सा ध्रुबजी जानवो युद्ध गर्नोंच थे रे यक्षहर को संगार गर्नवो ध्रुबजी ले यक्षेहर को संगहार गरे पचे यक्षेहर का मालिक कुवेरले आयरा सम्झावन वयो जो बजिलाई अविशिक्त गरनोंच अनि तेस पसाद स्वेम्बो मनुले परी आयरा सम्झावनोंच आपना नातिलाई एदा तमो द्वारेन पापमन आ युता नरग को द्वार All कुरोध बने को नरग को द्वार All रिशावने बानी राम्रो हई न मानव जीवनमा कुरोध कईली पनी गरनों होड़ै बनेर सम्झावनोंच दुरोभजी फट्के रामनोंच आपनो राज्य सत्ता चलाई राणो भाईगो त्यों द्रुबजिले राज्य सत्ता चलाउने करम जारी थियो अनी गर्दा गर्दे द्रुबजिले विचार गर्नवो अब मेरो भगवान ले दियेको 36,000 वर्ष पोर्ण होना लागयो भने पछे द्रुबली आपना पुत्रला राज्य विचे गरायर बद्रिनाथ का सन्निकटमा गर्दा तपश्या गर्न लागनो भो तपश्या गर्दी हुनुंतियो अकाश मार्गवाट भगवान का पार्ष देले विमान लेर उपस्ति दो नभो द्रवडी बिमान मद चर्णोषब भगवान गो धाम जानु पर्षबन गरायर बिमान मद चर्णने लागनो भगो त्यों एगजन काला काला पुरुष अए जस्टो शरीर कालो छ पपडा कालाई लगागो छ माराज तपहिं ले मलाई स्विकार नगरी बिमान मा चड़ना पाऊना उन्ना तपहिं को परिचाई बन्दा मेरो नाम मृत्यु देवता मा काल हूँ भने गर्ले तपहिं ले स्विकार गरनी परसा बन्दा हाँ भगवान का पार्षदेले बिमान अली मांथी राखनु वाद्यु मत सनु सनु मंचे बिमान मा चड़ना मुष्किल परि राखोच यह तला बशनोस्ता बन्नु विचरा मृत्यु देवता हाद जोडेर टुकरुक तला भईमा बशे मृत्यु देवता का शीरमा पाव राखेर टेकेर दुरुबजी महराद बिमान मा चड़नु वाद्यु मृत्यु देवता का शीरमा पाव राखेर टेकेर दुरुबजी महराद बिमान मा चड़नु वाद्यु देवता का शीरमा पाव राखेर टेकेर दुरुबजी महराद बन्नबो भगवान का पार्षा देला एक्षिन पिमान रोक नोस्वन्नौ किन बन्दा मैलेता मेरी आमालाई ल्यावने बेश्चियाँचु आमालाई नली तम जान्नौ उत्तम की माता जो सुरूची थिन उनिता पुत्रको मृत्ति भाईपची उनिले बन्मा गैर प्रांट् कारिन एता दुरुव की आमा उनौन तयो मा आमा नली जानना बन्नबो दुरुवजी ले तेटी भन्ने नित्ति कई भगवान का पार्षा देले बिमान को एवडा जयाल खोल्दी नबो पाईरहेर नोस्ता बन्नो जयाल बाट पाईरहेर दा अगाड़ी अगाड़ी भगवान का पार्षा देले बन्न वो द्रवजे त्यों अगाडी का बिमान मा हजुर की आमा सुनीती जादे हुनंचा भगवान को था हजुर की आमा जादे हुनंचा किने की हजुर जस्ता भक्तलाई जुन आमाले जन्म दिन भो हुर्काउन भो बड़ाउन भो शिक्षा दि आमा भक्त नभई हजुर भक्त बन्न शक्न भएन ते सेले अजुर बन्द अगाडी हजुर की आमा जादे हुनुँच भगवान को धाम बने दभगवान का पार्शा देले बन्न भईो तेती भण्य बित्तिके दुबज़िल आनन्द भईो मेरी आमाले पनी मुक्ष्य प्रदानगरनबएव शिद्धानाम न गतीकिता आज समन ठुल अठुल शिधातमा महां परुषयर अने डिस्तो धामलाउ प्राप्तगर्न सकनबःगो तेन तिस्तो दिभ्य लोग दिभ्य धाम तारा नक्षत्र गण हेरु का बीचमा चम दिभ्य पद प्रदान गर्न भयो आज पनी आकाश्मा चमकी लो तारो बने रदुबबबने रदुबबदी महराज विराजमान हनोंच सजन भगवान का भक्त हरो बांचुन जल पनी चमकि प्रदुबबदी महराज को दिभ्य पावन कथा प्रसंग सुगदेप्जी महामनिले परिक्षितलाई मैत्रेयले बिदोरलाई बताउन भयो सजन अत्यंत सुंदर मनोहर कथा प्रसंग परंभागवद दुबदी को कथा हमेली पनी सवंगर्यों आउनस अब हमी यवडा हमी और को कथा प्रसंग मा प्रवेश करने सहूं भक्त वश्चल वगवान को जय हो यो जिन्द की केको लागी हो हरी सुमिरन गरना लाई हो यो जिन्द की केको लागी हो यो जिन्द की केको लागी हो हरी सुमिरन गरना लाई हो यो जिन्द की कर दो जिन्द की केको लाई हो काडा बीच को फूलर जस्तो जीवन आधी बतास बीच को यो मेरो मन यो मान लाई काहा लाने हो यो मान लाई काहा लाने हो भरी सुमिरन मा लगाई राने हो यो जिन्द की केको लाई की हो यो जिन्द की केको लाई की हो भरी सुमिरन करना लाई हो यो जिन्द की सावे नितानी को सिवा करते नो लाई जय हो जय हो हर पल जिवन को पल पल छड़यो हर पल जिवन को पल पल छड़यो सुस्तरी सुस्तरी तेसाई जाने हो हरी नाम ले काहा लाने हो हरी नाम ले काहा लाने हो अब सावरते खी कारी लाने हो यो जिन्द की केको लाई की हो यो जिन्द की केको लाई की हो हरी सुमिरन करन लाई हो यो जिन्द की यो जिन्द की भक्त वसल वगवान को यो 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 झाल झाल झाल